क्या आप हेडिक के लिए आयरुवेदिक फॉर्मिलेशन शीर शूलादी वजररस का उपयोग कर रहे हो कुछ इस प्रकार के वीडियो देखने के बाद सरदर्द बहुत ही कॉमन हो गया है इसलिए जादातर लोगों की फर्स्टेड केट में सैरीडॉन तो होती ही है सैरीडॉन प्रोपी फिनाजोन पैरसीटामूल और कैफीन के कॉंबिनेशन से बनती है इसका आयरुवेदिक ऑल्टरनेटिव है शीर शूलादी वटी शीर मतलब लें दिन में तीन बार ली जा सकती है आपको बता दे इस वीडियो के अंदर दी गई जानकारी और लाइन ओफ ट्रीट्मेंट मिसलीडिंग यानि की भ्रामक है जानिए कैसे इस वीडियो के अंदर कहा गया है कि सरीशूलादी वजर रस ये 20 हर्बन मेडिसिन से बने है पर पारण है कि हर्बो मिनरल कॉंबिनेशन हमेशा एक स्पेसिफिक कॉंटिटी और स्पेसिफिक डोज में लोगों को लेना चाहिए और ये कौलिफाइड आयरवेदिक डॉक्टर ही जो है अच्छे से डिसाइड कर सकते हैं दूसरी बात इसमें ये कहा गया है कि शिर्शूला डिफर करता है शिर्शूलादी वजररस आपको कितना टाबलेट लेना चाहिए और कब तक लेना चाहिए ये आप हमेशा आपके डॉक्टर के सला अनुसार ही ले ना कि किसी वीडियो की जानकारी डेख कर ले तीसरी बात इस वीडियो में कहा गया है कि सेरेडॉन या जैसे पेन किलर के जगाया आप शिर्शूलादी वजररस को ले यहां आपको जानकारी दे दे कि मॉडरन के पेन किलर्स एक्यूट हेड़ेक के लिए काम करते हैं और उनका काम करने का तरीका अलग है आप उसे शिर्शूलादी वजररस का सब्सिट्यूट नहीं कर सकते हैं ये जानकारी हम इसलिए दे रहे हैं क्यूंकि प्रेंट किलर के जैसे लोग शिर्षुलादी वज़रस को एक समय दो या तीन टाबलेट से भी ज़ादा खा लेते हैं जो फिर से आपके सरीर के लिए हानिकारक हो सकता हैं इसलिए हर्बो मीरल कॉम्बिनीशन का हमेशा आपके अईरुवेदिक परामर्ष के उनसार ही ले आप अपने हीड़ेक का इलाज हमारे कौलिफाइड अईरुवेदिक डॉक्टर से कर सकते हैं अधिक जानकारी के लिए आप हमें प्लेनिक पे समपर कर सकते हैं